जितनी ज़रूरी मेकअप में बेस होती है उतना ही ज़रूरी concealer होता है। एक अच्छी फ्लॉलेस बेस बनाने में concealer का एक अहम रोल होता है और एक अच्छा concealer हमारे डार्क स्पॉट्स को अच्छे से हाइड करता है, अनइवन स्किन को इवन करता है, जिससे हमारी बेस फ्लॉलेस और smooth नज़र आती है। लेकिन concealer हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता, या फिर कभी ऐसे होता है कि हमारे पास उस टाइम अवेलेबल नहीं होता जिस टाइम हमें नीड होती है। तब हम सोच रहे होते हैं कि अब ऐसा क्या किया जाए कि हमें इस टाइम पर फौरी तौर पर concealer मिल जाए। तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ D I Y concealer he share करने वाली हूँ, जो आप घर में मौजूद दो से तीन चीज़ों से इजीली बना सकते हैं, जो कि आपके घर में लाजमी मौजूद होंगी। जी तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो जी आज की वीडियो बिना स्किप किए ही देखने वाली है। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आपसे अगर कोई छोटा सा पार्ट भी मिस हो गया तो फिर आपका concealer अच्छे से नहीं बन पाएगा।
तो
चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए एक कंटेनर जिसमें आपने concealer बनाना है।
अब
इसमें जो मैं प्रोडक्ट यूज़ करने वाली हूँ वो तकरीबन हर घर में ही मौजूद होती है। सबसे पहले तो हमें चाहिए एक कॉम्पैक्ट पाउडर या फिर लूज पाउडर।
कॉम्पैक्ट,
पाउडर इधर मेरे पास दो शेड पड़े हैं, एक डार्क और एक लाइट। मैं इन दोनों को ही स्क्रैच करके थोड़ा थोड़ा सा बनाऊंगी।
क्योंकि मुझे मीडियम सा शेड चाहिए।
आप इसकी जगह लूज़ पाउडर भी ऐड कर सकते, जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो वही आप इसमें ऐड कर सकती हैं।
और
अगर आपके पास इन तीनों चीज़ों में से कोई एक भी अवेलेबल नहीं है तो फिर बच्चों वाला टेलकम आता है, उसे भी यूज़ कर सकती हैं।
आप।
लेकिन इसको यूज़ करने के लिए इसमें आपको कोई भी आई शेडो कलर डालना होगा जो कि ब्राउन ब्राउनिश हो, वो इसमें आपको स्क्रैच करके थोड़ा सा डालना होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वाइट होता है। आप कोई भी इस तरह का आई शेडो पैलेट लेंगी और इसमें से कोई भी लाइट ब्राउन सा कलर थोड़ा सा स्क्रैच करके उसमें डाल देंगी। अगर आपके पास इस तरह का आई शेडो भी नहीं है तो आप इस तरह की कोई भी किट में से निकाल सकती हैं। इस तरह की किट तो हर घर में लाजमी ही मौजूद होती है। आप उसमें से थोड़ा सा आई शेडो कलर लेंगी और स्क्रैच करके उसमें डाल देंगी। अगर आपके पास ये भी अवेलेबल नहीं है तो फिर आप कोई भी अपना ब्लश ऑन जो कि इस तरह के कलर में हो उसे आप थोड़ा सा स्क्रैच करके उसमें डाल सकती हैं, तब भी आपका एक अच्छा सा concealer बन जाएगा। अब इधर मैं ये दोनों शेड ही थोड़े थोड़े से स्क्रैच करके इसमें ऐड कर रही हूँ। ये आप दोनों शेड ही देख सकते हैं कि इनके कलर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हैं। अब आपको एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र चाहिए। अच्छे से मुराद बहुत ज़्यादा महंगा नहीं बल्कि नॉन ग्रीसी और लाइट वेट होना चाहिए। बस इसके अलावा और कोई भी इम्पोर्टेंट नहीं है, आप जो भी यूज़ करते हैं वो इसमें ऐड कर सकते हैं। इधर मेरा मॉइस्चराइज़र भी मस्ती कर रहा था, इसलिए मैंने ऑफ स्क्रीन फिर इसको निकाला और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स आपने इधर बहुत अच्छे से करना है कि कोई भी पार्टिकल इसमें मौजूद ना रहे।
ताकि
जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें एक और चीज़ ऐड करेंगे। अब ये तकरीबन अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें जो अगली चीज़ ऐड करेंगे वो है फाउंडेशन। जो भी फाउंडेशन आप यूज़ करते हैं वो इसमें ऐड कर सकते हैं। इधर मैं डर्माकोल की टू टेन नंबर इसमें ऐड कर रही हूँ और ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप जो भी यूज़ करते हैं वही इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसको दोबारा से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये हमारी फाउंडेशन भी उन तमाम चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाए। एक से दो मिनट अच्छी तरह से इसको मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल अच्छे से रेडी हो जाएगी। और अब मैं इसको अपने हैंड पर अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का इसका बिल्कुल सा नेचुरल सा लुक आता है। और ये मेरे हाथ के ऊपर एक निशान है जले का, ये बिल्कुल ही हाइड हो जाता है। आपकी स्किन के ऊपर जितने भी डार्क स्पॉट्स होंगे अंडर आई एरिया पर या फिर टी जोन एरिया पर, इधर तकरीबन हर किसी के ही होते हैं, कुछ के नहीं होते लेकिन सब के होते हैं, वो सारे आप इसे हाइड इससे हाइड कर सकते हैं। आप इसको बगैर फाउंडेशन के भी यूज़ कर कर सकती हैं। ये आपकी स्किन पर जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी उनको सॉल्व कर देगा। अगर आप बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं पसंद करती तो आप जस्ट इसे भी लगा सकती हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे आधे हैंड पर लगा हुआ है और दूसरा आधा हाथ जो है वैसे ही है, लेकिन ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ नीटनेस का फ़र्क है। और यही चीज़ हमें चाहिए होती है कि हमारी स्किन के ऊपर जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी हाइड हो जाए और इससे वो अच्छे से हाइड हो जाती हैं।
और
अब इसको एक कंटेनर में शिफ्ट कर लेंगे ताकि इसको आप कहीं भी कैरी कर सकें। जैसे कि ईद आ रही है, किसी ने नानी दादी के पास जाना होता है तो आप अपनी वैनिटी में रख सकती हैं और इजीली कैरी कर सकती हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप इस ईद पर कहाँ जा रहे हैं। हम तो इस ईद पर मुल्तान और फैसलाबाद जा रहे हैं। आप किस सिटी से बिलोंग करते हैं ये भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।
अल्लाह हाफिज़।